हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत इजीली तरीके से हम बड़ा बनाकर तैयार करेंगे। तो ये फ्रेंड्स मैंने पीस लिया है, इस पीस की लंबाई चौड़ाई मैंने 12 इंच लिया है। तो यहाँ पे मैंने दो पीस लिए हैं, दोनों पीस की 12 इंच लंबाई है और 12 इंच चौड़ाई। इसको मैंने एक बार फोल्ड किया दोनों पीस को और दो बार फोल्ड किया। तो यहाँ पे मैंने दोनों को दो बार फोल्ड कर लिया है, तो ये आठ लड़ा हो गया है। तो इसको हम निशान लगाएँगे जिससे हम बड़ा बनाएँगे। तो ये फ्रेंड्स यहाँ पे छः इंच पे हम निशान लगा लेंगे इस तरीके से। यहाँ पे हमें पाँच इंच के ऊपर निशान लगाना है और इस निशान को इस निशान से हम मिलाएँगे, फिर इसकी कटिंग करेंगे। तो दोस्तों आपका फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel home art में। अगर फ्रेंड्स आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और पास में जो बेल आइकन है उसे आप प्रेस करें ताकि हर रोज़ इसी तरीके से नए वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। तो दोस्तों इसको मैंने यहाँ से कट कर लिया है। अब यहाँ से हम इसकी कटिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स इसके जो पीस कटेंगे वो आठ पीस कट कर तैयार होंगे। तो देखो यहाँ से मैंने सबको फोल्ड किया हुआ कट कर लिया है। तो ये देखो इसके पीस इस तरीके से तैयार होंगे। देखो एक पीस, दो पीस और यहाँ से हम सिलाई करेंगे ये तीन और चार। ये एक साइड का भाग हो गया और ये दूसरा एक, दो, यहाँ पे सिलाई करेंगे तीन और ये चार। इस तरीके से फ्रेंड्स हम चार पीस को ऐसे रखेंगे, आठ पीस को एक दूसरे के ऊपर रखते हुए हम इसकी सिलाई करेंगे। तो देखो कैसे हमें पीस को रखते हुए सिलाई करना है। तब तक हम देखो ये पट्टी लेंगे, इस पट्टी को हम देखो लंबाई मैंने इस पट्टी की ली है यहाँ से 18 इंच पे दो पट्टी ली है मैंने जो हम बरा के ऊपर अटैच करेंगे। अब देखो एक पीस के ऊपर कैसे सीधे पीस के ऊपर हमें उल्टा पीस रखते हुए फ्रेंड्स सिलाई लगानी है। देखो जैसे हमने पीस की कटिंग की थी सेम उसी तरीके से हम इसकी सिलाई से इसको कवर करेंगे इस तरीके से। सब पीस को फ्रेंड्स ऐसे ही हम सिलकर तैयार करेंगे। तो दोस्तों ये बड़ा बहुत ही सुंदर और कंफर्टेबल और stitchable बड़ा बनकर तैयार होगी और इस बड़ा का साइज है तीस और बत्तीस इंच। तो ये हमारी बड़ा जो बनकर तैयार होगी ये तीस और बत्तीस इंच वालों के लिए बनेगी। तो फ्रेंड्स अगर आपको इसे बनाना है तो प्लीज़ इसी तरीके से जैसे वीडियो में दिखाया है उसी अनुसार आप ज़रूर बना के देखिएगा और आपके लिए सुंदर सी बरा बनकर तैयार हो जाएगी। देखो फ्रेंड्स बिल्कुल ही कम कपड़े में हमारे पास सिलाई करते हैं तो उनके लिए बहुत ही अच्छा आइडिया है, क्योंकि इस तरीके से छोटे-छोटे जो कपड़े के पीस हैं वो बच जाते हैं और उससे हम इस तरीके से ये बरा आसानी से बना लेते हैं। ये देखो फ्रेंड्स ऐसे इसके पीस हैं वो तैयार होंगे। अब हम एक दूसरे के ऊपर रखते हुए इनको सी लेंगे। पहले हम पट्टी को सी लेते हैं। देखो इस पट्टी को हमें इसके साथ अटैच करना है। तो जो हमने 18 इंच लंबी और 2 इंच चौड़ी पट्टी ली थी, इस पट्टी को हम फोल्ड करेंगे और यहाँ पे एक सिलाई लगाएंगे। तो दोनों पट्टियों को फ्रेंड्स ऐसे ही हमें फोल्ड कर कर सिलाई लगाना है।
तो दोस्तों, वीडियो को बिना स्किप किए आप एंड तक ज़रूर देखिए, आपको लास्ट तक स्टेप बाय स्टेप बताऊँगी किस तरीके से हमें एक सुंदर सी कंफर्टेबल और stitchable bra बनाकर तैयार करनी है। तो ये देखो फ्रेंड्स, मैंने डो, दोनों डोरियों को तैयार कर लिया है। अब ऐसे हम पीस को रखेंगे, सीधे के ऊपर उल्टा पीस रखेंगे और यहाँ से हमें सिलाई लगानी है। सिलाई लगाकर फिर हम इसके ऊपर बीच के अंदर जो हमने डोरी सिली है उस डोरी को अटैच करेंगे। ये देखो मैंने सिलाई लगा लिया है। इस डोरी को यहाँ पे रखेंगे हम और इसके ऊपर हम अटैच करेंगे बीच के अंदर लगाते हुए और डोरी के ऊपर सिलाई लगा देंगे ताकि जो डोरी है वो बिल्कुल भी ना निकले। इस तरीके से हम इस अच्छे से इसको सील देंगे। यहाँ तक इस पीस को हम कंप्लीट करेंगे। अब हम इसको सीधा करेंगे, तब तक हम दूसरे पीस को भी ऐसे ही सील कर तैयार कर लेते हैं। सेम इसी तरीके से फ्रेंड्स हम दूसरे पीस को सिलेंगे। तो फ्रेंड्स आप भी इसे एक बार ज़रूर बना के देखिएगा कि सुंदर सी ये बरा बनाने में कितनी ही आसान है। तो दोस्तों इसी तरीके से आप अपने YouTube channel Home Art में बने रहिए, आपको हर रोज़ नए नए वीडियो का अपडेट मिलता रहेगा। पायदान डिज़ाइन, बरा डिज़ाइन, पैंटी डिज़ाइन या फिर मोरी पोंचा डिज़ाइन, पैंट प्लाजो डिज़ाइन, तो इस तरीके के फ्रेंड्स बाजू के डिज़ाइंस वो आपको काफ़ी डिज़ाइंस है वो आपके अपने Home Art चैनल में आपको देखने को मिलेंगे। बट फ्रेंड्स आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको किस तरीके के डिज़ाइन पसंद है या क्या डिज़ाइन आपको डोरमेंट के अंदर या फिर बरा में या किसके अंदर आपको डिज़ाइन सिखाएँ। तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि हमें इस तरीके का डिज़ाइन बताओ, तो मैं आपके लिए वही वीडियो लेकर आऊँगी। तो दोस्तों अब हमने दोनों पीस को सील लिया है। अब हम इसको सीधा करने के बाद में इस तरीके से तीन और इसके ऊपर फोल्ड करते हुए एक अच्छे से सिलाई लगा लेंगे। पहले हम इसके ऊपर प्रेस करेंगे, फिर इसके ऊपर अच्छे से सिलाई लगाएंगे ताकि जो फ्रेंड्स इसकी फिनिशिंग है वो बहुत ही अच्छी आएगी। प्रेस करने के बाद में सिलाई लगाएंगे तो इसकी फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आएगी सिलाई करने के बाद में। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हम दोनों पीस को ऐसे सील लेंगे। देखो एक पीस को मैंने सील लिया है, इसी तरीके से हम दूसरे पीस को ऐसे ही रखेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। तो फ्रेंड्स ये बिना हुक की बरा बनाकर मैं तैयार कर रही हूँ, सिर्फ इलास्टिक के सहायता से। तो फ्रेंड्स मैंने दोनों पीस को सील लिया है। अब इन दोनों पीस को इसके ऊपर अटैच करेंगे। ये पट्टी ली है मैंने, इस पट्टी को यहाँ पे रखेंगे। इस पट्टी की चौड़ाई ली है मैंने लगभग तीन इंच और इसको मैंने फोल्ड कर लिया है। यहाँ पे फोल्ड करने के बाद में इसको रखते हुए यहाँ हम दोनों साइड में एक एक सिलाई लगाएंगे। तो देखो किस तरीके से हम रखेंगे, फिर इसके ऊपर अच्छे से सिलाई लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स इसकी फोल्ड की हुई तीन इंच है पट्टी की, जो मैंने छोटा सा एक पीस लिया है, सीधा करने के बाद में इसकी कम है। तो इस तरीके से हम यहाँ से इसको रख लेते हैं और इसके ऊपर अच्छे से दोनों साइड में सिलाई लगा लेंगे।
इसको फ्रेंड्स हम बीच में अटैच करके दोनों को पीस को सिलाई लगाएँगे तो हमारी बरा है वो खींचेगी। इससे बेटर है हम एक छोटा सा पीस लेके दो या तीन इंच का लेके और यहाँ पे अटैच करके हम आसानी से सील सकते हैं। तो इसको फ्रेंड्स मैंने सील लिया है। अब हम इस, इसके नीचे इलास्टिक अटैच करेंगे। इसको नाप लेते हैं, फिर हम इसके ऊपर इलास्टिक को अटैच करके और इसके ऊपर फ्रेंड्स हम सिलाई लगाएँगे। तो ये देखो फ्रेंड्स इस तरीके से ये बड़ा है, यहाँ पे हम इलास्टिक रखेंगे। तो ये मैंने देखो इलास्टिक लिया है, यहाँ पे अटैच करेंगे हम। लगभग साइड के अंदर हमें तीन तीन इंच छोड़ते हुए या चार इंच छोड़ते हुए, यहाँ पे मैं चार इंच छोड़ रही हूँ साइड के अंदर, दोनों साइड में हमें चार चार इंच छोड़ते हुए हम इसकी सिलाई करके इसको अटैच करेंगे। तो यहाँ पे हम एक सीधी इलास्टिक को खींचते हुए और इसके ऊपर हम सिलाई लगाएँगे। जो हमारा बड़ा का पीस है उसको हम ऐसे का ऐसा रखेंगे और साथ में इलास्टिक को खींचते हुए ऐसे हम फ्रेंड्स इसको सिलाई से कवर करेंगे। तो देखो फ्रेंड्स, इसको हमें पूरे को कवर कर कर आपको सीधा कर कर दिखाऊँगी किस तरीके से हमारी जो ये सुंदर सी बरा है वो बनकर तैयार होगी। तो ये देखो फ्रेंड्स, हमारी सुंदर सी stitchable bra है वो बनकर तैयार हो गई है। इसके अंदर मैं इलास्टिक भी अटैच कर लिया है। अब यहाँ पे मैं दोनों साइड के अंदर लगभग साइड के अंदर दो इंच गैप देते हुए यहाँ पे डोरी को रखेंगे और सिलाई से हम इसको अटैच कर देंगे। ज़्यादा यहाँ पे हमें दूरी नहीं रखनी है, लगभग दो इंच दोनों साइड, ये चार इंच है, दो इंच के बीच के अंदर यहाँ पे हम दोनों डोरी को इसके ऊपर अटैच करते हुए फ्रेंड्स यहाँ पे हम इसको सिलाई कर कर अटैच कर देंगे इस तरीके से। तो दोस्तों इसके साथ ही हमारी जो ये बरा है वो बनकर तैयार हो जाएगी। लास्ट में हम देखो इसको हम सील लेते हैं और फिर हम हुक की जगह इसके ऊपर सीधा ही सिलाई कर कर एक टांका लगा देंगे। तो ये देखो इस तरीके से मैंने यहाँ तक इसको सील लिया है। अब इसको कटिंग करने के बाद में दोनों साइड से हमें पकड़ते हुए और इसको हुक की जगह हम सील देंगे। यहाँ से इसको पकड़ेंगे और इसके ऊपर फ्रेंड्स हम सिलाई लगाएँगे। इसके साथ ही हमारी जो बरा है वो बनकर तैयार हो जाएगी। बनाने के बाद में बहुत ही सुंदर लगेगी। हमें उम्मीद ही नहीं होगी कि हमने ये बरा है जो हाथ से मशीन के ऊपर घर पे इसको बनाया है। तो ये देखो फ्रेंड्स, इसको सीधा करेंगे, कितना ही सुंदर इसका डिज़ाइन है। देखो बनाने के बाद में इस तरीके से कितनी अच्छी लग रही है। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। Bye friends, thanks for watching.